हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मीन राशि या मीन लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। जैसे आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा, बड़ी भविष्यवाणी 27 फरवरी से लेके 16 अप्रैल। बड़ी भविष्यवाणी क्यों है? क्योंकि प्रिय दर्शकों, ये जो ग्रह की स्थिति में परिवर्तन होने जा रहा है, ये बड़े ग्रह की स्थिति में परिवर्तन होगा और बड़े समय के लिए, जैसे आपने पढ़ा 27 से लेके 16 अप्रैल, ये बड़ा समय है। और ये वीडियो थोड़ा आपको लेट ही प्राप्त हो रही, मैं पहले ही बता दूं क्योंकि बहुत लोग फिर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैं पहले बता दूं कि ये वीडियो आपको बहुत पहले ही मिलनी चाहिए थी, परंतु बहुत सारी वीडियो पहले आपको मिल रही थी चैनल में, उसकी वजह से ये वीडियो लेट हुई। और क्योंकि प्रिय दर्शकों, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं देवगुरु बृहस्पति के नक्षत्र परिवर्तन के बारे में। देवगुरु बृहस्पति भरणी नक्षत्र में इस समय गोचर कर रहे हैं। ये 3 फरवरी से ही गोचर करना प्रारंभ कर चुके हैं। तो ये आपको 3 फरवरी या उससे पहले वीडियो मिलनी चाहिए थी। तो मैंने 27 फरवरी फिर क्यों लिखी? क्योंकि प्रिय दर्शकों, अभी तक ये प्रथम चरण में गोचर कर रहे थे भरणी नक्षत्र के। अब देवगुरु बृहस्पति भरणी नक्षत्र के द्वितीय चरण में 27 फरवरी से गोचर करेंगे, इसीलिए मैंने 27 फरवरी लिखी। तो द्वितीय चरण में गोचर करते हुए आपके जीवन में क्या प्रभाव डालेंगे? क्योंकि देवगुरु बृहस्पति कौन हैं? आपके राशि से हैं, आपके लग्नेश हैं और आपके कर्म भाव के भी अधिपति हैं। तो कहा जाए तो देवगुरु बृहस्पति सब कुछ हैं। और किसके नक्षत्र में गोचर करेंगे? शुक्र के। और शुक्र कौन है आपके लिए? आपके लिए शुक्र हैं अकारक। क्यों? क्योंकि ये आपके द्वितीय भाव के अधिपति और अष्टम भाव के अधिपति अष्टमेश बनते हैं। इनके नक्षत्र में गोचर करते हुए आपको कैसे लाभ देंगे और क्या सावधानी रखनी है और क्या उपाय करने हैं, ये सब हम जानेंगे। तो आपको लाभ तो सुनना ही है, परंतु सावधानी जरूर सुनिएगा। लाभ से ज़्यादा जरूरी है सावधानियों को सुनना। आइए समझते हैं। तो प्रिय दर्शकों, इस समय देवगुरु बृहस्पति आपके द्वितीय भाव धन भाव में गोचर कर रहे हैं और यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति आप अपना कारक तत्व प्राप्त कर लेते हैं। तो यहाँ कारक तत्व प्राप्त करते हुए देवगुरु बृहस्पति इस समय आपके करियर में बड़े बदलाव लाएंगे। आपके करियर में जो लोग कहना चाहिए कि जॉब के लिए बहुत प्रयत्न कर रहे हैं, चाहे आप फर्स्ट बार जॉब के लिए प्रयत्न कर रहे हों या आपको जॉब छूट गया है और आप प्रयत्न कर रहे हैं, तो आपको सफलता मिलेगी। परंतु यदि आप जॉब कर रहे हैं या आप चाहते हैं कि नहीं जॉब बदल देना चाहिए, या आप चाहते हैं कि प्रमोशन मिल जाए, या चाहते हैं कि धन वृद्धि अर्थात सैलरी वृद्धि हो जाए, सैलरी में बढ़ोतरी हो जाए, बढ़ा दी जाए, तो ये सब कामों के लिए समय अनुकूल है। हाँ, आपको प्रयत्न तो करना होगा, क्योंकि आप ये जानते हैं कि समय साढ़े साती है और साढ़े साती में भी शनिदेव अस्त है। तो प्रिय दर्शकों, इसलिए आपको सावधानियां भी सुननी होगी। तो देखा जाए तो करियर में कुछ बड़ा बदलाव होने को देखने को मिल सकता है कि कुछ बड़ा बदलाव हो रहा है, परंतु यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि धन आपके कार्य क्षेत्र के अधिपति जाके धन भाव में बैठे हैं, तो यहाँ पर करियर में तो धन प्राप्त होगा, चाहे आप नौकरी चेंज करेंगे तो वहाँ से धन प्राप्त हो जाएगा, या आपको जॉब मिल जाएगी तो धन प्राप्त हो जाएगा, या सैलरी में या आपके लेवल में आपके प्रमोशन हो जाएगा तो आपके धन आगमन के रास्ते खुल जाएंगे। तो ये हर तरह से रास्ते खुल रहे हैं। साथ में अस्थाई धन, चाहे वो प्रॉपर्टी हो चाहे या अन्य, तो अस्थाई धन में वृद्धि होने वाली है। कहा जाए तो बैंक बैलेंस में भी वृद्धि होने की संभावनाएं हैं। और आपस में घर परिवार में यदि लोगों का सहयोग नहीं मिल रहा था, आए दिन वाद विवाद की स्थिति, लड़ाई झगड़े, जमीन प्रॉपर्टी, ये वो दुनिया भर की बातों को लेके घर में परिवार में कलह का माहौल बना हुआ था, तो ये सब अब दूर होने वाला है। परंतु यहाँ पर समझने की ज़रूरत है कि आपको मेहनत से जी नहीं चुराना है। और साथ में और क्या लाभ, लाभ मिलेगा ये समझ लेते हैं। देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, आप यदि ऋण से, कर्जे से परेशान थे, आपने कर्ज ले लिया था, लोन लिया था, तो वहाँ पर भी अब देवगुरु बृहस्पति सहयोग करेंगे, कर्ज की स्थिति से काफ़ी हद तक राहत मिलेगी। इसका मतलब ये नहीं कि अब 27 फरवरी जैसे ही आई उसी दिन आपने जितना भी कर्ज लिया है, 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, करोड़, उतना पैसा आ जाएगा आपके घर में, उत्पन्न हो जाएगा, ये नहीं होगा। या कोई आएगा या आपने जिससे कर्ज लिया वो कह देगा कि बस अब आपका कर्ज मैंने जो था उसको मैंने आपको छूट दे दी, अब कर्ज चुकाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। होगा क्या, आपको रास्ते मिलेंगे।
मेहनत आपको करनी होगी, प्रयत्न आपको करना होगा, परंतु रास्ते देवगुरु बृहस्पति दिखाएंगे कि ऐसा ऐसा करोगे तो आपका जो कर्ज है, लोन है, उसे आप खत्म कर सकते हो, पूरा कर सकते हो। <clears throat> साथ में आपको शत्रु बाधा में भी राहत देखने को मिलेगी और आरोग्यता की भी प्राप्ति होने की स्थिति बन रही है। तो ये बहुत सारे लाभ आपको देवगुरु बृहस्पति नक्षत्र परिवर्तन करके देने वाले हैं। परंतु ये अष्टमेश और तृतीयेश के नक्षत्र में गोचर करेंगे, अर्थात शुक्र के नक्षत्र में, तो जिसके लिए आपको यात्रा करते समय सावधानी रखनी होगी। और आपको यदि पहले से कोई गंभीर बीमारी है, खासकर गुप्त रोग से संबंधित, शुक्र से संबंधित कोई बीमारी है, तो बेहद सावधान रहना होगा। साथ में प्रिय दर्शकों, जो लोग धन आगमन के रास्ते किस तरह बनाते हैं, जुआ, लॉटरी, सट्टा या अचानक धन लाभ की इच्छा में रहते हैं और ऐसे प्रयत्न करते रहते हैं, उन्हें भी सावधान रहने की ज़रूरत है। इस समय इन सब चीज़ों से बचना होगा। साथ में विपरीत का पूरी तरह सम्मान करिए। आप पुरुष हों चाहे महिला हों, आपको विपरीत का अपने सम्मान करना होगा। और जो लोग, अब मैं कैसे कहूँ, मुझको समझ में नहीं आ रहा था कि जो लोग अपने काम भावना के प्रति बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं, बहुत ज़्यादा ग्रसित होते हैं, उनके लिए तो बेहद सावधान रहने की ज़रूरत है। ये समय होगा, ये काम वासना आपको बर्बाद कर सकती है। आपको चाहे पैसे की बात कर लो, चाहे आप मान सम्मान की बात कर लो, कोई भी क्षेत्र, हर क्षेत्र से नुकसान पहुंचाने वाली है। इसलिए ऐसे लोगों को, वैसे तो देवगुरु बृहस्पति की ये राशि है या लग्न है, जो भी आप ले लीजिए, आपकी राशि हो या लग्न हो, तो ज्ञान कहीं ना कहीं तो होता ही है अंदर से, परंतु कई बार आकर्षण भी होता है, इसलिए सावधान हो जाइए। तो इन बातों का प्रिय दर्शकों पूरी तरह से ध्यान रखिएगा। और जो मेरा लास्ट पॉइंट था कि सावधानी रखनी है, उसे ज़रूर रखिएगा। और गाड़ी, जैसे मैंने बता ही दिया कि गाड़ी वाहन चला रहे हैं, चाहे आप खुद चला रहे हों चाहे यात्रा कर रहे हों। और जो लोग परमानेंट विदेश में जाके बसना चाहते हैं, उनके लिए थोड़ा सा रुकने की ज़रूरत है, थोड़ा सा रुक जाइए, अभी समय ठीक नहीं है। जाएंगे बेवजह पैसा खर्च होगा, फिर से भागना पड़ेगा।
थोड़ा सा रुक जाइए। हाँ, अब ये ज़रूर है प्रिय दर्शकों की, अब मैं ये बात बाद में बताने वाला था, मैं पहले ही बता देता हूँ, उपाय बाद में हम जान लेते हैं कि अब जैसे मैंने कहा कि ये लाभ होगा, ये हानि होगी, इसमें सावधानी रखनी है। ये अब काफ़ी ज़्यादा बदलाव इसमें कैसे होगा? अब कुछ लोग जैसे कंफ्यूज रहते हैं। आ, मैं किसी का भी कमेंट पढ़ रहा था कल ही कि बोल रहे थे कि आप तारीख पर तारीख देते रहते हैं, आपकी ये तारीख इस तारीख से ये हो जाएगा, <laughs> उस तारीख से वो हो जाएगा। प्रिय दर्शकों, यदि आप ज्योतिष की वीडियो देखते हैं, अर्थात जैसे आपने अभी Rashifal देखते हैं या नक्षत्र परिवर्तन, राशि परिवर्तन, कुछ भी, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। जब मैं पहले ही कह, कहता हूँ स्टार्टिंग में ही आपको, जैसे मैंने बताया कि प्रिय दर्शकों क्या होने वाला है, नक्षत्र परिवर्तन देवगुरु बृहस्पति का। बड़ी भविष्यवाणी मैंने लिखी, क्यों लिखी ये भी मैंने बता दिया। इसके बाद भी आपको कन्फ्यूजन रहता, मुझको तो समझ में नहीं आया करता कई बार कि मैं सब क्लियर कर रहा हूँ एक एक बातें, फिर भी क्यों कन्फ्यूजन रहता है। चलिए वो भी मैं बताने की कोशिश करता हूँ, यदि समझ में आए तो बहुत ही अच्छी बात है कि प्रिय दर्शकों, जो ग्रहों के चाहे वो कोई भी किसी भी तरह परिवर्तन हो रहा हो, कोई भी ग्रह हो, तो कोई एक ग्रह मात्र वो आपकी पूरी लाइफ को चेंज कुछ मिनटों में या कुछ दिनों में, कुछ महीनों में पूरी तरह से नहीं कर सकता है। जब भी देखेंगे, अब इसका मतलब ये नहीं, अब मैं कई बार खुद कहता हूं कि अब जैसे सूर्य है, सूर्य आपका यदि मजबूत अवस्था में कुंडली में हो जाए तो बहुत सारे ग्रहों के दोष को खत्म कर देता है, परंतु वहां पर खत्म करने का मतलब ये नहीं कि आपको सब कुछ दे देगा। आपकी जो समस्याएं हैं वो काफ़ी हद तक कंट्रोल होंगी, परंतु इसका मतलब ये नहीं कि आपको लखपति करोड़पति बना देगा। तो इस भ्रम में मत रहिए। ये जो परिवर्तन है वो मैं हमेशा इसीलिए बता बताता हूँ, और लोगों का समय भी कई बार मुझे लगता है कि जाता है, हर बार मैं बताता हूँ वही चीज़ें। अब जैसे अब ये ये मैंने बताया गुरु और शुक्र की स्थिति, मतलब देवगुरु बृहस्पति नक्षत्र परिवर्तन शुक्र के नक्षत्र में। तो यहाँ पर अब क्या है कि आपको चेक करना होगा क्या, देवगुरु बृहस्पति को और शुक्र को। यदि अच्छी अवस्था में देवगुरु बृहस्पति हैं आपके, तो फिर आपको ये रिजल्ट तो देंगे। और शुक्र भी अच्छी अवस्था में आपके जन्म कुंडली में है, पता चला आपकी जन्म कुंडली में अष्टमेश हैं, तृतीयेश हैं, पर ऊंच के हैं, नवमांश में भी लग्न में भी, आप अपने करियर के बारे में जैसे मैंने कहा वहाँ पर भी उच्च के हैं, तो फिर ये तकलीफें नहीं देंगे, आपको लाभ दे देंगे, यही समय होगा। तो प्रिय दर्शकों, इसलिए थोड़ा सा ज्योतिष के बारे में जानकारी रखना जरूरी है। और जो बात कही जाती है, अब कुछ लोग मैं देखता हूँ प्रिय दर्शक हैं जो कि मैं अक्सर कहा करता हूँ कि आप कमेंट में ये लिखिए, जैसे अभी हम करने वाले हैं जो आराधना समझ लीजिए विष्णु जी की, तो हरिओम लिखिएगा या जय माँ लक्ष्मी लिखिएगा। मैं क्यों लिखवाता हूँ और उससे मुझे मालूम भी पड़ता है ये, एक तो आप लिखते हैं, साथ में बोलते भी हैं, और बोलने के साथ में मुझे ये भी मालूम पड़ता है कि हाँ, जो वो दर्शक हैं जो लगन से देखते हैं, पूरी वीडियो देखते हैं, ऐसे लोगों को कन्फ्यूजन कभी नहीं होता है। जो पूरी वीडियो लास्ट तक देखते हैं उनको कन्फ्यूजन मुझे नहीं लगता कि होता होगा। तो वही दर्शक ये कमेंट किया करते हैं मेरे हिसाब से कि जो स्टार्टिंग में बस अच्छा अच्छा सुनते हैं एक दो मिनट और फिर खसक जाते हैं। भाई दस मिनट की वीडियो आपने दो मिनट सुना, कुछ सुना ही नहीं, कैसे समझ पाओगे आप? तो इसलिए प्रिय दर्शकों, इन बातों का हमेशा ध्यान रखिए। आपका समय जरूर गया होगा, परंतु इन बातों को यदि ध्यान रखेंगे तो कोई भी वीडियो देखेंगे उसमें आप कंफ्यूज नहीं होंगे। जब भी देखिए पूरा वीडियो देखिए, अधूरा नहीं। नहीं देखने का समय तो देखिए ही मत, वो ज़्यादा बेहतर है। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा, अपनी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थितियों को, दशाओं को चेक करिएगा। यदि ये सब सपोर्ट में है तो ये सब रिजल्ट मिलेंगे, नहीं तो नहीं मिलेंगे, या तो बहुत कम मात्रा में। आइए प्रिय दर्शकों, हम उपाय की बात कर लेते हैं। तो उपाय के रूप में भगवान नारायण की आराधना करनी है माता लक्ष्मी के साथ में, और हनुमान जी की आराधना आप कर ही रहे होंगे, वो भी करते रहिए। और आप कनक धारा का पाठ कर सकते हैं और श्री सूक्तम से हवन कर सकते हैं, पाठ भी श्री सूक्तम का कर सकते हैं या तो कनक धारा का भी कर सकते हैं। और भी जो मंत्र पूजा पाठ भगवान नारायण और माता लक्ष्मी के बनते हों वो आप करिए। कुछ नहीं बनता है तो भगवान का नाम स्मरण करिए, माता लक्ष्मी का ना, नाम स्मरण करिए, जय माँ लक्ष्मी, जय नारायण, जय विष्णु भगवान, जो भी आपसे बनता हो, बस प्रेम से करना जो भी करना है। और कमेंट में हरिओम लिखिएगा और जय माँ लक्ष्मी लिखने के साथ में स्मरण भी करना है। और इस वीडियो को, अन्य वीडियो को शेयर कर रहे थे आप या नहीं पता नहीं मुझे, आप करते हैं मुझे पता है, बहुत लोग मुझे बताते हैं कई बार जब मैं विश्लेषण करता हूँ कुंडली का कि इन्होंने मुझे शेयर किया था तो मेरे तक वीडियो आई और मैंने देखा। तो आप लोग शेयर करते हैं, बहुत अच्छी बात है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसे ज़रूर शेयर करिएगा इस वीडियो को, क्योंकि मैंने अभी जो थोड़ा देर पहले बात बताई, ये वीडियो को यदि जिसने पूरा देख लिया उसको ये सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।